अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो Everyday Science को कंटिन्यू करते हैं। आई थिंक ये फोर्थ वीडियो होगी Everyday Science की, और हर वीडियो में मैं कोशिश करती हूँ कि 10 से 15 सेंटेंसेस या 10 से 15 पॉइंट्स जो साइंस Everyday Science से रिलेटेड हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। इंशाल्लाह इसके बाद जो साइंस की वीडियो आएंगी, दो वीडियो uh, ऐसी होंगी जिसमें मैं सोलर सिस्टम से रिलेटेड जो मेन पॉइंट्स हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये पॉइंट्स वो हैं जो डिफरेंट टेस्ट, NTS की टेस्ट हो या spsc की स्क्रीनिंग टेस्ट हो या उसके अलावा NTS की कोई टेस्ट हो, तो उसमें Everyday Science के क्वेश्चंस आते हैं और ये वो सवाल होते हैं जो मोस्ट प्रोबेबली रिपीट होते हैं। तो ये वो ही पॉइंट्स हैं, ठीक है जी। तो स्टार्ट करते हैं। Friction act when object are in contact with each other. Friction कब बनता है? फ्रिक्शन तभी बनता है जब दो चीज़ें आपस में कांटेक्ट में आती हैं, आपस में मिलती हैं, तभी जाकर फ्रिक्शन बनती है। फ्रिक्शन डिपेंड अपॉन रफनेस। अब इसका क्या मतलब है? देखें, <clears throat> फ्रिक्शन जितनी ज़्यादा रफनेस होगी उतनी ज़्यादा फ्रिक्शन होगी। आप इसका एग्जांपल देख सकते हैं। अगर फॉर एग्जांपल अगर फ़र्श है और अगर कोई खुरदरा फ़र्श है तो उस पर मतलब खुरदरा फ़र्श है तो इसका मतलब वहाँ पे रफनेस ज़्यादा है, तो वहाँ पे हमारा पाँव बहुत अच्छे से हम वहाँ कदम रख सकते हैं एज़ कंपेयर टू अगर वो फ़र्श जहाँ पे मार्बल या टाइल्स लगी हुई हो, तो क्योंकि वहाँ पे रफनेस बहुत कम होती है तो हमारे पाँव जो है वो ज़मीन पे नहीं टिकते, तो जो है स्लिप करते हैं हमारे पाँव। क्यों? क्योंकि वहाँ पे फ्रिक्शन फ्रिक्शन जो है बहुत कम होती है। तो फ्रिक्शन जो है रफनेस के साथ इसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब रफनेस ज़्यादा तो इसका मतलब फ्रिक्शन फ्रिक्शन ज़्यादा, रफनेस कम तो इसका मतलब फ्रिक्शन कम। थर्ड पॉइंट आते हैं रफनेस कॉज फ्रिक्शन। ये मैंने जो ऊपर एग्जांपल समझाया उसी से रिलेटेड है। फोर्थ पॉइंट की तरफ आते हैं, force that change state of rest और motion, that force is called unbalance force. अच्छा, वो फोर्स जो किसी भी चीज़ की हालत को तब्दील करे, अगर वो रेस्ट में है तो रेस्ट में ही, अगर वो मोशन में है तो मोशन में ही, तभी उसमें चेंजेस आएंगे because of the unbalance forces. हम कहते हैं मैं अनबैलेंस हो गई तभी मैं गिर गई। आप वैसे तो नॉर्मली जा रहे थे, कोई अनबैलेंस फोर्स आपको लगी जिसकी वजह से आप गिर गए, ठीक है। तो इस तरीके से ये इसका सेंस बनेगा। फिफ्थ पॉइंट देखें, force that does not change state of rest और मोशन इज बैलेंस फोर्स। देखें, अगर कोई चीज़ पड़ी हुई है तो रेस्ट में ही होगी। क्यों? क्योंकि क्यों? क्योंकि बैलेंस कर रही है चीज़ें। आप इसका एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कोई चीज़ पड़ी हुई है तो वो रेस्ट में क्यों है? क्योंकि उसको दोनों तरफ से डाउनवर्ड भी और अपवर्ड भी फोर्स लग रही है, तो ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो ये बैलेंस फोर्स आ रही है। Inertia of body is directly proportional to mass. अब इनर्शिया जो है, <clears throat> देखें इसका एग्जांपल मैं आपको समझाऊं, अगर आप गाड़ी में हैं, बैठे हुए हैं और गाड़ी जब चलती है तो आपको जो झटका महसूस होता है उसको हम इनर्शिया बोलते हैं। और न्यूटन की फर्स्ट लॉ जो है वो लॉ ऑफ, उसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं। इनर्शिया जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करता है मास के साथ। अगर मास ज़्यादा है तो इनर्शिया ज़्यादा, मास कम तो इनर्शिया कम। सेवेंथ पॉइंट देखें, lever, wedge and incline plane are simple machines. इसका भी मैं पहले भी वीडियो बना चुकी हूँ जब जीएसटी और पीएसटी की हम कर रहे थे। इंशाल्लाह मैं सिंपल मशीन और कंपाउंड मशीन्स पे भी मैं और वीडियोस बनाऊंगी। There are six type of simple machine. कहीं कहीं आपको सेवन टाइप भी मिलेंगी, लेकिन मोस्टली सिक्स टाइप है। अगर आप एक्सल और व्हील को कंबाइन नहीं करते तो फिर आपके सेवन बनेंगे। एक्सल और व्हील को अगर आप अलग अलग लिख रहे हैं तो सेवन बनेंगे, अगर कंबाइन करेंगे तो फिर सिक्स बनेंगे। स्क्रू है, लीवर है, एक्सल है, एक्सल कह लें या फिर इसको आप व्हील भी कह सकते हैं, इंक्लाइन प्लेन, पुल्ली और वेज, ये जो है सिक्स टाइप के सिंपल मशीन्स हैं जो हमारी डेली लाइफ में काम आती हैं। पॉइंट नंबर नाइन है, pulley are of two types. Pulley जो होती है वो दो किस्म की होती है, एक होती है मूवेबल पुल्ली और एक होती है फिक्स पुल्ली। टेंथ पॉइंट है, the sound wave can not pass through vacuum. जो साउंड की वेव्स होती हैं वो वैक्यूम से पास नहीं करती। इलेवन पॉइंट है, the speed of sound in air is three hundred thirty metre per second. Sound की जो स्पीड होती है वो हवा में वो तीन सौ तीस मीटर होती है पर सेकेंड। और साउंड लिक्विड में देखें तो one twenty five metre per second और सॉलिड में देखें तो वह five thousand one hundred thirty metre per second. ठीक है, थ्री थर्टी एयर में, वन ट्वेंटी फाइव लिक्विड में और फाइव थाउजेंड वन थर्टी जो है वो सॉलिड में। Asteroid, meteoroids and comets are satellite natural, या इसको हम नेचुरल सैटेलाइट भी बोलते हैं। और ये सारे इंशाल्लाह मैं सोलर सिस्टम में ये चीज़ें भी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। फिफ्टीन पॉइंट है, which is very important point, the first artificial satellite was launched by USSR in fourth October nineteen fifty seven, जिसका नाम है स्पुतनिक, स्पुतनिक वन। अब इसमें तीन पॉइंट्स हैं। एक तो आपको पता होना चाहिए यूएसएसआर का मतलब क्या है। यूएसएसआर का मतलब है Union of Soviet Socialist, Socialist Republic.
Union of Soviet Socialist Republic. और फोर्थ अक्टूबर 1957 में ये लॉन्च हुई थी। और first natural satellite sorry artificial satellite का नाम क्या है? स्पुतनिक वन। ठीक है जी, तो आज इस वीडियो में मैंने पंद्रह मेन और मोस्ट रिपीटेड जो डिफरेंट टेस्ट में रिपीट होते रहे हैं वो आप लोगों के साथ मैंने शेयर किए हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ सोलर सिस्टम पे जो भी मेन पॉइंट्स हैं वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। इंशाल्लाह हाज़िर होंगे मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।